चलिए आज आप बहुत खुश होंगे आपकी पढ़ाई अलाई चल रही है पुनह बार बार मैं यही कह रहा हूँ कि आपके लिए अच्छे दिन आए इस्वर से अदास कर रहा हूँ इस्वर खुदा गाड परमात्मा अलाह मालिक से बराबर बिंती कर रहा हूँ प्राप्टा कर रहा हूँ कि है इस्वर है खुदा है गाड परमात्मा अब तो कम से कम अच्छे दिन आए बहुत दिन हो गए कम से कम अब अच्छे दिन आए इसांके मंग्ल मैकामना के साथ आज हम चंद लेकर आए हैं आपको आपके पास चंद इसमें 9, 10, 11, 12 इन चारों क्लासों में छंद से प्रशन पूछता है निश्चित्रूप से आएगा कि यह कौन सा छंद है दोवा छंद है, सोठा छंद है, रोला छोड़ छंद है, चोपाई छंद है, आधी आधी तो जब तक आप जानेंगे नहीं, तब तक आप बता नहीं सकते हैं कि वह कौन सा छंद है इसमें सबसे पहले आप समझीए कि छंद कहते किसे है, छंद कहते किसे है तो परिवासा देंगे इसकी कि जिस रचना में बर्ल मात्रा पाद इसको चरण भी काते हैं यती तुक का ध्यान रखा जाता है उसे चंद काते हैं फिर एक बार सुन लें कि जिस रचना में बन्ड, मात्रा, पाद या चरण यती तुक का ध्यान रखा जाता है उसे चंद काते हैं इसमें बहुत सारी बाते आ गई कि बंड क्या है मात्रा क्या है पाद क्या है यति क्या है तुक क्या है यह जब तक आप नहीं जानेंगे तब तक ना तो आप सुध लिक सकते हैं और ना उसको सुध पढ़ सकते हैं और ना बता सकते हैं कि वह कौन सा संद हैं इसलिए सबसे प मात्रा क्या है, पाद क्या है, यति क्या है, तुक क्या है। बर्ड आग छोटी कलास। में छोटी का छ्याओं में पणचुक के एंगे कि बर्ड क्या है किसे काते हैं तो बर्ड ध्वन की सबसे चोटी ही काई होती है। ध्वन की सबसे छोटी इकाई को हम क्या काते हैं बर्ण काते हैं इसके बाद आता है मात्रा मात्रा में आप पढ़ेंगे आखी मात्रा है उकी मात्रा है री की मात्रा है आखी मात्रा है उकी मात्रा है यह मात्रा में बहुत सारी बाते नहीं बतानी है यहां मात्रा को समरने के एक लिए दो बाते आती हैं, एक को काते हैं हम हर्स, इसमें मात्रा नहीं है, ज्यांदी जीएगा, इसमें मात्रा नहीं है, हर्सो बंड में इसको लगुबंड भी काते हैं, क्या काते हैं, लगुबंड, लगुबंड भी काते हैं इसे, इसमें, आ, ई, उ, री, इनको हम काते ह हर सोबन दिर्गबन में आता है आ ई उ ए ओ अनुस्वार और विशर्ग अम अहा फिर एक बार ज्यान दें हर सोबन को लगूबन भी काते हैं इसमें मात्रा नहीं है आता है आ ई उ री दिर्गबन में आ ई उ ए ओ ओ अनुस्वार और विशर्ग एक बार और ज्यान दें कि दिर्गबन लगूबन में क्या होता है कि जिनके उचारण में समय कम लगता हो वह लगूबन या हर सोबन होते हैं जिनके उचारण में समय अधिक लगता हो वह दिर्गबन होते हैं मतलब कहने का कि चारण में समय अधिक लगता है इसलिए या क्या है दिर्गबन इसके बाद आता है बड मात्रा के बाद पाद या चरण सबसे पहले आप दोहा देखें दोहा देखने के बाद आपको पता चलेगा कि पाद या चरण क्या होता है दोहा है कागा काको धन हरे कोयल काको देख मीखे बचन सुनाय कर जग अपनो कर लेख पढ़ने का तर तरीका भी कैसे हम दोहा को पढ़ेंगे यह इन सारी बातों पर निर्वर करता है इन सारी बातों पर निर्वर करता है जब तक यह नहीं जानेंगे तब तक हम सुद सुद उसको पढ़ भी नहीं सकते हैं ही जागा काकोध्न हरे एक चरण हो गया यह इक पाध हो दे या दूसरा पाध या दूसरा चरण हो गया मीखे बचन सुनाय कर यह तीसरा चरण हो गया यानि कहाने का ताथ पर यह है किसे में चार चरण होते हैं क्या होते हैं चार चरण होते हैं जान दीजिएगा पर तेक छंद में अलग अलग उपभाग होते हैं उसे चरण काते हैं पर तेक छंद में अलग अलग यह जैसे मैं बताया कि यह यहां एक यहां एक य यहां 1 यह अलग-अलग है प्रती एक संध में याकने था छंद में क्या हो गया अलग-अलग भाग हो गया एक भाग दो भाग तीन भाग चारह भाग उसे ही हम क्या करते हैं करते में आठ्व पात करते और जिसे अभी यहां चौपाई में चार, चौपाई में चार क्या, पाद या चरण, चौपाई में छे पाद या चरण, यनि चौपाई में चार पाद होते हैं, दोहा में चार पाद होते हैं, चौपाई में छे पाद या छे चरण होते हैं, फिर इसके बाद आप आईए समझते हैं, यती क्या है, यती, यती, यती का मतलब होता है बिराम, जैसे आप पढ़ते हैं अर्ध बिराम, पूर्ण बिराम, मतलब रुकने की स्थि, हम पढ़ रहे हैं, एक रुकने की स्थि, बिराम देने की स्थि को हम क्या कहते हैं, यती कहते हैं, जो रुकने की स्थि है, रुकने को जो ब्योस्थ बनाई गई है रुकने की यानि Pाठ कुशंद पाठ को करते समय रुकने की जो बे motsा बनाई गई है उसे हम कहते हैं यती फीर एक पर ध्यांद में यहां यति कहां lux आगा काको धन हरे रुक गए यानि यहाँ पर यति का चिन लगा हुआ है कोयल काको दे मीठे बचन सुनाय कर देखिए या इसको अंगरीजी में कामा भी कहते हैं जग अपनो कर ले यह वत यति है जो रुकने की ब्योस्था बनाई गई है जो रुकने का अस्थान है उसे हम कह कहते हैं यति फिर इसके बाद आता है अगला पॉइंट कि गति किसे कहते हैं गति गति छंद पाठ के समय जो उतार चढ़ाव होता है उसे हम गति कहते हैं जैसे चढ़ते हैं उतरते हैं कागा काको धन हरे कोयल काको दे मीखे बचन सुनाय कर जग अपनो कर ले जो उतार चढ़ाव की ब्योस्था है जो उतार चढ़ाव छंद पाठ में हो रहा है उसे हम कहते हैं गति फिर इसके बाद आता है तुक अंतिम पॉइंट है तुक तुक क्या है कि पद के अंत में बरणों की समानता को तुक काते हैं जो पद का अंत है यो यो तेखिए कागा काको धन हरे कोयल काको दे अंत में क्या आया यो मीठे बचन सुनाय कर जग अपनो कर ले क्या आया अंत में यो यानि पद के अंत में जो बरणों की समानता होती है उसे हम काते हैं तुक फिर एक बार सुन लिजिए जिस राचना में बरण, मात्रा, पाद, यती, तुक का ध्यान रखा जाता है उसे छंद काते हैं इसमें कई सारी बाते हैं बरण है, मात्रा है, पाध है, यती है, तुक है या सारी बाते समझनी हैं अब बरण क्या है? ध्वन की सबसे छोटी काई मात्रा क्या है? बड़ी छोट, बढ़ाओ, उ, आ, ए, ओ, आओ, आधी, आधी इसमें छंद में यह देखना पड़ता है, कि कौन हर्सो है और कौन दीर्ग है, हर्सो अ, इ, उ, री को कहते हैं, और दीर्ग बिसें परती एक छंद में अलग-अग भाग होते हैं, उसे चर्ण कहते हैं, जैसे चोपाई में चारु भाग चपाई में चार चरन, चपाई में चार पाद, चपाई में छह चरन, छह पाद, आदी आदी, यति क्या होता है, रुकने की जो बैस्था होती है, रुकने का जो अस्थान होता है, उसको हम यति कहते हैं, गति क्या होता है, चंद पाट के समय, जो उतार चरहा होता है, उसे गत काते हैं तुक क्या है पद कैंत में बढ़नों की समानता होती है उसे तुक काते हैं जैसे आप बुम समझाया कागा काको धनहरे कोयल काको दे मेठे बचन सुनाया कर जगपर कर ले अन्त में क्या या यो और यह इसलिए यह क्या तुक बर्ण की समानता इसके वाद हम आपको एक एक करके बताएंगे कि चा कितने प्रकार के चंद होते हैं चंद के प्रकार कौन-कौन से हैं चंद तीन प्रकार के होते हैं जिसे हम कहते हैं मात्रीक चंद बर्णीक चंद और मुक्तक चंद ये चंद के प्रकार अभी मैं का हूं कि देखिये छंद के प्रकार हम आपको बता रहा थे छंद के प्रकार कि इस चंड कितने प्रकार के होते हैं तो छंद पर मात्रिक छंद- दूसरे वगाते हैं भर्डिक याност और तीसरे उकाते हैं मुक्तक शंद मात्रिक शंद, बर्णिक शंद, मुक्तक शंद यहां हम आपको आज के इस वीडियो में मात्रिक शंद बताएंगे फिर अगले वीडियो में बर्णिक शंद और मुक्तक शंद बताएंगे तो यहाँ देखिए मात्रिक शंद, मात्रिक शंद क्या है, उसको कैसे परिवासित करेंगे, कैसे जानेंगे, कैसे समझेंगे, जिनके प्रतिएक चरण में मात्राय निश्चित होती हैं, जिनके प्रतिएक चरण में, जैसे कि में उपर मैं आपको बताया कि पाद या चरण, चौपाई में चार पाद होते हैं, चार चरण होते हैं, चौपाई में छे पाद या, छे चरण होते हैं, दोहा में चार चरण होते हैं, तो जिनके प्रतेक चरण में मात्राएं निश्चित होती हैं, जैसे दोहा, चौपाई, रोला, सोर्ठा, बर्वै, आदियाद, दोहा, चौपाई, रोला, सोठा, बरबर, इन में मात्राएं क्या होती हैं, इनके पाद या चरण में मात्राएं निश्चित होती हैं, जैसे यहां समझाने हैं तुम मैंने लिखा, कि दोहा में देखिए क्या होता है, कि पहले और तीसरे चरण में 13 मात्राएं होती हैं, याद मतलब और चाह कि निश्चित है कि इतनाहीं मात्रा होगा अगर इतनाहीं मात्रा है तब तो वह दोहा है अन्य था गलत फिर दखिए सोठा में इसी का उल्टा होता है कि पहले और तीसरे चरण में ग्यारा ग्यारा मात्राएं दूसरे और चौथे चरण में तेरा तेरा मात्राएं होती हैं चौपाई में परते एक चरण में परते एक पाद में सोला मात्राएं होती हैं रोला में परते एक पाद में अथ्वा परते एक चरण में चोविश मात्राएं होती हैं बरवे में पहले और तीसरे चरण में बारा मात्राएं दूसरे और चौथे चरण में साथ मात्राएं होती हैं कौने कातात परिया है कि जीन के परतिये का चरण में मात्राएं निश्चित होती हैं वह मात्रिक छंद होता है और आज आपको मात्रिक छंद ही पढ़ना है इसके बाद आपको बताते हैं ये दोहा यहां देखिए दोहा कैसे परिभासित करेंगे इसको ऐसे परिभासित करेंगे दोहा और्धसम मात्रिक छंद है इसमें चार चरण होते हैं इसके पर्थम और तीरतिय चरण में तेरा तेरा और दूतिय और चतूर्थ चरण में ग्यारा ग्यारा मात्राएं होती हैं इसमें चार चरण होते हैं इसके प्र्थम और तीरतिय चरण में तेरा तेरा और दूतिय और चतूर चरण में ग्यारा ग्यारा मात्राएं होती हैं उदान दिया गया आपको पहले मैं बताया एक उदान दिया था कि कागा काको धन हरे कागा काको धन हरे कोयल काको दे मीठे बचन सुनाय कर जग अपनो कर ले यहां देखिए कि रहीमान धागा प्रेम का मत तोरे उचटकाय तूटे से फिरिना जुरे जुरे गाठ परी जाए अब इसमें हम कैसे असपश्ट करेंगे मातरा कैसे गीनेंगे यहां मातरा गिनने के लिए आपको बता दे रहे हैं क्या बड़ा है क्या छोटा है देखिए य कि उपर मैं आपको बताया नहीं कि हर सो को हम ऐसे परदर्शित करते हैं और दिर्ग को ऐसे परदर्शित करते हैं इतना याद रखिएगा छुट गया भूल गया हर सो को यानि लगू बर्ण को हम ऐसे परदर्शित करते हैं और दिर्ग बर्ण को ऐसे परदर्शित करते हैं दो, गा, दो, प्रेम, दो, एक, दो, जान दीजेगा, एक, दो, तीन, चार, दू, छे, दू, आर, दू, दस, एक या ग्यारा दू, दू, तेर न. क्या मैं दिया हों कि 13 मात्रा यानि पर्थम चरण में कितना 13 फिर ज्यान दें 1 2 3 4 2 6 2 8 2 10 1 11 3 ये 13 हो गया फिर पर्थम चरण में और फिर दूतिय चरण में कितना है 11 तो एक 2 2 4 2 6 एक साथ, आठ, नो, सारी, कहां से मैं की दिया, एक, दो, दू चार, एक पांच, छो, साथ, आठ, दू दस, एक ग्यार, दान दीजिएगा, यह एक ही मात्रा है, यह एक ही मात्रा है, यदि एक ही मात्रा होती, तब दो होता, रहीमन धागा, प्रेमका, मत तोरेव, चटकाय, तूटे से फिरी ना जुरे, जुरे गाठ परी जाए, यहां देखिए मात्रा, फिर से द्यान दे, एक, दो, तीन, चार, दूछ, दूआट, दूदस, एक, ग्यार, दू तेर, पहले चरण में तेर, दूसरे चरण में ग्यार, एक, दो, दूचार, पांग, छै, साथ, आट, दूदस, एक, ग्यार, फिर ऐसे ही, चारे चरणमें निकाल लेंगे, इसमें कितना होगा और इसमें कितना होगा, तो फीर एक बार ज्यान ने कि दोहा में पहले और तीसरे चरणमें तेरा-तेरा मात्राय और Даard, तूसरे और चॉस्थे चरणमें 11-11 मात्राय होती है ठीक उसी प्रकार आप क्या करेंगे उधारन लिख लेंगे उधारन मैं बोल दे रहा हूं आप लिख लेंगे और ऐसे ही मात्रा लगाएंगे उसको गीनेंगे कि क्या है वो दोहा है सोठा चपाई है रोला है बरवे है आदी-ादी जैसे मेरी भवबाधा हरो राधा नागरी सोई जातन की जाई परे स्याम हरी तदूती होई जैसे श्रीगुरु चरन सरोजरज निजमन मुकुरु सुधार बरन उरगुबर अभीमल जस जोदाय कफल चार जीतना दोहा आपको याद आता है आप कभीर्दा जी का दोहा लिखिए रहिन दास जी का दोहा लिखिए और दोहा लिख करके आप क्या की दिए? आप मातराओं को मिलाईए, कि आपकी पर्थम चरण में, तिरती चरण में, तेरतीरे मातराओं हो रही है कि नहीं हो रही हैं, दूती और चतूर्थ चरण में ग्यारे ग्यारे मातराओं हो रही है कि नहीं हो रही हैं, फिर इसके बाद दोहा के बाद हम आते हैं सोर्ठा दोहा के बाद हम आते हैं सोर्ठा पर अब देखिए सोर्ठा को परिभासिक कैसे करेंगे सोर्ठा में सोर्ठा में या मैं बता भी दिया हूँ कि ठीक दोहे का उल्टा अब दोहे का उल्टा कैसे करेंगे देखिए कैसे लिखते हैं सोर्ठा सोर्ठा ये क्या है कि पहले और तीसरे चरण में यहां क्या था तेरा था इसमें क्या हो गया पहले और तीसरे में 11 हो गया और दूसरे और चोथे में 13 हो गया तो सोर्ठा में पहले और तीसरे चरण में देखिए सोर्ठा आपको बता रहे थे कि यह दोहा का उल्टा होता है इसकी परिवासा मैशे देंगे कि यह और्धसम मात्रिक छंद है इसमें भी चार चरण होते हैं इसके परतीए चरण में मात्राइं कैसे होती है इसके लिए इसके पर्थम और तृतिय चरण में 11-11 मात्राएं और दूसरे और चोथे चरण में 13-13 मात्राएं होती है जैसे उदाना दिया गे आपको कि नौ उज्वल जलधार हार हीरकसी सोहती बीच बीच छाहरती बूद मध्य मुक्तामनी पोहती दूसरा उदाना दिये कि नील सरोरुह स्याम नील सरोरुह स्याम सरुल अरुल वारीज नयन करव सोमम उरधाम सदा छीर सागर सयन यहां देखिए कैसे मात्राओं को देखेंगे यहां मैं आपको बताया कि पहले और तीसरे चरण में 11-11 दूसरे और चोथे चरण में 13-13 मात्राओं होती है यहां देखेंगे नो वा बात्रा नहीं है एक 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 उएक उएक आधा जहां भी हो उसके लिए हम मात्रा नहीं लगाते हैं जो एक वो एक लो एक जो एक लो एक और धा दो और रो एक कितना हो गया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ डू दस एक एक ग्यारा यानि पर्थम चरण में कितने हो गया है एक ग्यारा दूरती चरण में देखेंगे कि हा दो रो एक ही दो रो एक का एक सी दो सो दो हा एक और ती एक छोटी मात्रा है बड़ी में दो लगता है तो यहां गिनेंगे दो एक तीन दू पांच एक छो एक साथ दू नौ दू एक गारा एक बारा एक तेर सद्ध अनुस Records यह सोठा आस पसिति कि अपको 10 अपशर स्पस्टोस हुआ है बढातबलना हो अस्पस्टीकरण देना हो दूरसके गए फैसे लिखें गेंगों कि यंदे गत्ध गλतोमेária के तेरा इस लिए यह सोर्ठा चंद है फिर एक बार यह अर्ध सम्मात्रिक चंद है इसके पर्थाम और तृतिय चरण में ग्यारे ग्यारे और दूसरे और चोथे चरण में तेरा तेरा मात्राएं होती है अब आपसे देखिए केवल उपर के पक्ति में मैंने मात्रा दिया उपर के पक्ति में मात्रा दिया आपको बताया समझाया अब आप क्या करेंगे कि जो नीचे वाली पक्ति है आप उस पर भी मात्रा बैठाएंगे कि जो सर्त है तेरा ग्यारे का वह सर्त पूरा कर रहा है कि नहीं और जिसको यह मात्रा लगाना आ गया और यह याद हो गया यह याद हो गया वह कभी छंद भूल नहीं सकता है इसलिए मैं चाहूंगा कि सबसे पहले आप इसको याद करें कि किस में कितनी मात्राएं होती है कि किस चरण में कितनी मात्राएं होती है जिसको याद आगया वह जीवन में कभी भी छंद भूल नहीं सकता है इसके बाद हम आपको बताएंगे कि चोपाई इसके बाद आपको मैं बता दिया दोहा बता दिया सोठा बता दिया अब आपको बताते हैं चोपाई चोपाई देखिए कैसे है चोपाई क्या परिवासा है